Good day to all of you. जैसा कि आप सभी जानते हैं, आज यह आपकी प्रैक्टिस क्लास है। आइए कुछ पिछली क्लास के बारे में बातचीत कर लेते हैं। क्या आप बता सकते हैं स्पेलिंग ऑप्शन का उपयोग क्यों करते हैं? स्पेलिंग ऑप्शन से आप टेक्स्ट की स्पेलिंग चेक कर सकते हैं। अगर आपने कोई गलत स्पेलिंग लिखा है तो उसे स्पेलिंग ऑप्शन से ठीक कर सकते हैं। कस्टम एनिमेशन का उपयोग क्यों करते हैं? कस्टम एनिमेशन से आप स्लाइड पर या किसी ऑब्जेक्ट पर एक प्रकार के इफेक्ट्स लगा सकते हैं। जैसे आपने किसी फ़िल्म में देखा होगा कि उसके नाम इधर उधर से निकल कर आते हैं, ये भी कस्टम एनिमेशन ही होता है। क्या आप जानते हैं कस्टमाइज से क्या होता है? कस्टमाइज ऑप्शन की मदद से आप मेन्यू बार को कस्टमाइज कर सकते हैं, उसके ऑप्शंस को भी कस्टमाइज कर सकते हैं और खुद से भी अपने नाम के मेन्यू को बना सकते हैं। यहाँ कस्टमाइज का मतलब है कि आप अपने अनुसार किसी भी ऑप्शन का उपयोग कर सकते हैं। क्या आपको पता है कि इंटरेक्शन क्या होता है? इंटरेक्शन ऑप्शन की मदद से आप स्लाइड शो के समय आप चाहते हैं, अगर आपको स्लाइड वहाँ से मूव करनी है, वहाँ से किसी दूसरे स्लाइड पे जाना है तो आप क्लिक करके दूसरे स्लाइड पे जा सकते हैं। या फिर आपने किसी दूसरे डॉक्यूमेंट को वहाँ पे ऐड किया है तो आप स्लाइड शो के टाइम पे वहाँ पे क्लिक करके किसी दूसरे डॉक्यूमेंट को ओपन कर सकते हैं। क्या आप जानते हैं कस्टम स्लाइड शो क्या होता है? कस्टम स्लाइड शो की मदद से आप अपने अनुसार उन स्लाइड को सिलेक्ट, ऐड, डिलीट कर सकते हैं जिन्हें आप स्लाइड शो के दौरान आप देखना चाहते हैं अथवा आप नहीं देखना चाहते, तो आप कस्टम स्लाइड शो ऑप्शन का उपयोग करेंगे। अब आप सभी अपने कंप्यूटर को ऑन करें और इम्प्रेस की फ़ाइल को बताए गए तरीके से ओपन करें। क्या आपने फ़ाइल को ओपन कर लिया है? आइए आज की क्लास शुरू करते हैं। सबसे पहले आप पाँच स्लाइड को इंसर्ट करेंगे, क्योंकि आप हर एक स्लाइड में अलग-अलग कार्य करेंगे। सबसे पहले स्लाइड में सामने दिए गए पैराग्राफ या Computer Shiksha के बारे में टाइप करेंगे। अब आगे की स्लाइड में आप कोई भी पिक्चर इंसर्ट करें और उसे डिजाइन करें, क्योंकि ध्यान रहे कि हर एक स्लाइड के पिक्चर पर उसके बारे में कुछ टेक्स्ट जरूर टाइप करें और उस पर कस्टम एनिमेशन लगाएँ। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं ये कार्य कैसे करना है। आइए वीडियो की मदद से पाँच स्लाइड को इंसर्ट करें।
और उस पर अलग अलग कार्य को करना सीखें। स्लाइड को इंसर्ट करने के लिए स्लाइड पेन पे जाएँ, वहाँ पे राइट क्लिक करें और न्यू स्लाइड विकल्प को सिलेक्ट कर लें। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है तो आपकी स्लाइड इंसर्ट हो जाएगी। अगर आप इसे ब्लैंक करना चाहते हैं, राइट साइड में लेआउट का ऑप्शन है, उसमें से ब्लैंक लेआउट को सिलेक्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर से एक और स्लाइड को इंसर्ट करें, फिर से एक और स्लाइड को इंसर्ट करें। आप सभी को पाँच स्लाइड इंसर्ट करनी है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जिस स्लाइड पे भी आप ड्राइंग करना चाहते हैं उस स्लाइड को सिलेक्ट कर लें। हमने यहाँ पे सेकंड स्लाइड को सिलेक्ट किया। ड्राइंग टूल बार में से किसी भी एक शेप को सिलेक्ट कर लें और फिर उसे स्लाइड पे ड्रॉ करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे एक शेप को ड्रॉ किया। अगर आप कुछ लिखना चाहते हैं इसके ऊपर, टाइटल स्लाइड को सिलेक्ट कर लें। अगर इसका टाइटल देना चाहते हैं, यहाँ पे टाइटल पे क्लिक करें और यहाँ पर आप इसके बारे में लिख सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। कंटेंट्स को हटाने के लिए इस पर क्लिक करें और डिलीट का बटन दबा दें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आप इसमें फॉर्मेटिंग करना चाहते हैं तो आप फॉर्मेटिंग भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको line and tool filling, line and filling tool bar पे जाना है। अगर इसके अंदर कलर फिल करना है तो कलर के ऑप्शन पे जाके इसमें कलर कर देंगे। अगली स्लाइड को सिलेक्ट करें, टाइटल स्लाइड को सिलेक्ट कर लें, नीचे वाले कंटेंट्स को आप डिलीट कर दें और टाइटल वाले में जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है आप टाइटल टाइप कर लें। हमने यहाँ पे अ स्माइली फेस टाइप किया। अब ड्राइंग टूल बार में से एक स्माइली को यहाँ से ड्रॉ करेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आप भी कोई भी ड्रॉ, कोई भी ड्राइंग को आप ड्रॉ कर सकते हैं और उसके बारे में लिख सकते हैं। अगर आपको फॉर्मेटिंग करनी है, फॉर्मेटिंग करने के लिए line and filling tool bar पे जाना है और इसके अंदर कलर फिल कर देना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर से अगली स्लाइड को सिलेक्ट करें। अगर इस पर आप पिक्चर इंसर्ट करना चाहते हैं, पिक्चर इंसर्ट करने के लिए इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक करें, पिक्चर विकल्प को सेलेक्ट करें, फ्रॉम फाइल विकल्प को सेलेक्ट करें। जैसे ही आप फ्रॉम फाइल विकल्प पे क्लिक करेंगे एक बॉक्स ओपन हो जाएगा। इनमें से किसी भी एक पिक्चर को सेलेक्ट कर लें, फिर ओपन पे क्लिक कर दें। जिस पिक्चर को भी आपने सेलेक्ट किया है वह पिक्चर आपके स्लाइड पर इंसर्ट हो जाएगी, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है।
फिर से अगली स्लाइड को सेलेक्ट कर लें। अगर आपको इस पर ड्राइंग बनानी है, ड्राइंग टूल बार पे जाएँ, किसी भी एक शेप को सेलेक्ट कर लें। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे एक शेप को सेलेक्ट किया, फिर स्लाइड पे जाना है और वहाँ पे इस तरीके से ड्रैग करना है। जैसे ही आप ड्रैग करेंगे, जो भी आपने शेप को सेलेक्ट किया होगा वह शेप ड्रॉ हो जाएगा। अगर इसके बारे में आप कुछ लाइन टाइप करना चाहते हैं, टाइटल स्लाइड को सेलेक्ट कर लें, कंटेंट्स को डिलीट कर दें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया गया है, उसे सेलेक्ट करके डिलीट बटन को एक बार प्रेस कर दें। फिर टाइटल पे क्लिक करें और उसके बारे में जो भी आप टाइटल लिखना चाहते हैं तो आप टाइटल को लिख सकते हैं। अगर शेप के अंदर फॉर्मेटिंग करना है तो आप यहाँ से फॉर्मेटिंग भी कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया गया। अब हमें इन सभी स्लाइड पे इसके डिज़ाइन को चेंज करना है। इसके डिज़ाइन को चेंज करने के लिए आप सभी स्लाइड पे इन पे राइट क्लिक करें, स्लाइड डिज़ाइन ऑप्शन को सिलेक्ट करें, लोड ऑप्शन को सिलेक्ट करें। यहाँ पे आपको अलग-अलग प्रकार के डिज़ाइन दिखाई दे रहे होंगे, इनमें से किसी भी एक डिज़ाइन को सिलेक्ट कर लें, फिर ओके पे क्लिक कर दें। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक्सचेंज बैकग्राउंड पेज अभी अनसेलेक्ट है। जब आप ओके पे क्लिक करेंगे तो सिर्फ जिस स्लाइड को आपने सेलेक्ट किया है उसी का डिज़ाइन चेंज होगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इसी प्रकार से अगले स्लाइड को सिलेक्ट करें, इसका भी डिज़ाइन चेंज करने के लिए यहाँ पे राइट क्लिक करें, स्लाइड डिज़ाइन ऑप्शन को सिलेक्ट करें। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने एक्सचेंज बैकग्राउंड पेज पे क्लिक कर दिया। फिर से यहाँ पे लोड पे क्लिक करें, प्रेजेंटेशन बैकग्राउंड को सिलेक्ट करें। यहाँ पे आप देख सकते हैं अलग-अलग प्रकार के डिज़ाइन उपलब्ध हैं, इनमें से किसी भी एक डिज़ाइन को सिलेक्ट कर लें, ओके पे क्लिक कर दें। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं एक्सचेंज बैकग्राउंड पेज जो हमने इसे सेलेक्ट किया है। जब आप इसके ओके के बटन पे क्लिक करेंगे, जितने भी स्लाइड्स हैं सभी स्लाइड पे ये डिज़ाइन अप्लाई हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने ओके पे क्लिक किया, हमारे पास जितनी भी स्लाइड थी उन सभी स्लाइड्स पे ये डिज़ाइन अप्लाई हो गया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। कस्टम एनिमेशन लगाना है, उसके लिए स्लाइड शो पे क्लिक करें और कस्टम एनिमेशन पे क्लिक कर दें और उसके बाद ऐड के ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है। आपको ये ध्यान में रखना होगा कि आप जिस पे भी आप कस्टम एनिमेशन लगाना चाहते हैं, अगर आप लाइन पे लगाना चाहते हैं तो आपकी लाइन सेलेक्ट होनी चाहिए, अगर आप ऑब्जेक्ट पे लगाना चाहते हैं तो ऑब्जेक्ट सेलेक्ट होना चाहिए। तो आप यहाँ पे भी देख सकते हैं हमने ऐड पे क्लिक किया तो कुछ भी ऑप्शन अभी हाईलाइट नहीं हो रहा है, इसीलिए हमें जिस पे भी एनिमेशन लगाना है पहले वह चीज़ सेलेक्ट होना चाहिए। हमने फिर से कस्टम एनिमेशन पे क्लिक किया, लेकिन फिर भी यह हाईलाइट नहीं हो रहा है क्योंकि हमने इसके ऊपर अभी तक कोई भी ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट नहीं किया था। जैसे ही हमने सेकंड स्लाइड पे जाके ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट किया तो आप देख सकते हैं ये ऑप्शन अब हाईलाइट होने लग गया है। इस पर आप अलग अलग प्रकार के एनिमेशन देख सकते हैं। आप उस एनिमेशन को सेलेक्ट करके आप इनको लगा सकते हैं। इसी प्रकार से आप पहले स्लाइड को सिलेक्ट कर लें, जहाँ पे आपका पैराग्राफ लिखा है, पैराग्राफ को आप सेलेक्ट करें, फिर ऐड पे क्लिक करें। जैसे आप ऐड पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे बहुत सारे यहाँ पे आपको एनिमेशन के ऑप्शंस दिखाई दे रहे होंगे। आप इनको सेलेक्ट करके आप इनको उपयोग कर सकते हैं। हमने यहाँ पे फिर से तीसरी स्लाइड को सेलेक्ट किया, ऐड पे क्लिक किया, यहाँ पे अलग अलग प्रकार के एनिमेशन दिया हुआ है, हमने एनिमेशन को सेलेक्ट किया, ओके पे क्लिक कर दिया। जैसे ओके पे क्लिक करेंगे तो वह एनिमेशन आपके स्लाइड पे, आपके ऑब्जेक्ट पे अप्लाई हो जाएगा। इसी प्रकार से हमने अगले स्लाइड को सेलेक्ट किया, पिक्चर को हमने सेलेक्ट किया, ऐड पे क्लिक किया, यहाँ पे अलग अलग प्रकार के एनिमेशन दिए हुए हैं, उस एनिमेशन को सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद ओके पे क्लिक कर देंगे तो वह उस ऑब्जेक्ट पे अप्लाई हो जाएगा। इसी प्रकार से अगली स्लाइड को भी सिलेक्ट कर लें, जो भी ऑब्जेक्ट है उस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट कर लें। ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करने के बाद ऐड पे क्लिक करें, एनिमेशन लगा के ओके पे क्लिक कर दें। अब इन सब एनिमेशन को देखने के लिए आप सभी को स्लाइड शो करना है। जब आप स्लाइड शो करेंगे और डाउन एरो की का उपयोग करेंगे तो जो भी आपने एनिमेशन लगाए हैं आप उन सभी एनिमेशन को आप देख सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पर आप वीडियो में देख सकते हैं जो भी एनिमेशन लगाया है वो एनिमेशन प्ले हो रहा है। हमने पैराग्राफ पे टेक्स्ट पे लगाया था ये एनिमेशन, तो आप ये एनिमेशन देख सकते हैं। फिर हम डाउन एरो की करेंगे, जो हमने ऑब्जेक्ट पे लगाया था वो एनिमेशन आपको ऑब्जेक्ट पे दिखेगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इसी प्रकार से आप डाउन एरो को प्रेस करते जाएं और सारे एनिमेशन को आप एक एक करके देख सकते हैं, जो भी एनिमेशन आपने अपने ऑब्जेक्ट पे या स्लाइड पे लगाया है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस प्रकार से आप इन पे एनिमेशन भी लगा सकते हैं। अब आप इंटरेक्शन ऑप्शन की मदद से आप किसी दूसरी फाइल को ओपन करके दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से देखें और सीखें कि इंटरेक्शन ऑप्शन का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से इंटरेक्शन विकल्प के बारे में सीखते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, इंटरेक्शन विकल्प की मदद से आप अपने स्लाइड शो के दौरान किसी पे भी आप कोई अलग प्रकार के एक्शंस लगा सकते हैं। जब भी आप उस पर क्लिक करेंगे तो आप लास्ट स्लाइड या पहले स्लाइड पे जा सकते हैं या किसी दूसरे डॉक्यूमेंट को भी ओपन कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले जिस स्लाइड पे भी आपको इंटरेक्शन लगाना है, फिर उसके टाइटल बार में जो भी टाइटल लिखा है उसको सेलेक्ट कर लें। हमने इस टाइटल में Computer Shiksha को सेलेक्ट किया, फिर स्लाइड शो पे क्लिक किया और इंटरेक्शन विकल्प को सेलेक्ट कर लिया।
तो यहाँ पे एक बॉक्स आ जाएगा, यहाँ पे अलग अलग प्रकार के एक्शंस दिए हुए हैं। इनमें से किसी भी एक्शंस को आप सेलेक्ट कर लें। हमने गो टू डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट किया। हम चाहते हैं कि जब भी हम इस पर क्लिक करें तो किसी दूसरे डॉक्यूमेंट को ओपन करें। आप देख सकते हैं वीडियो में, जैसे हमने गो डॉक्यूमेंट पे क्लिक किया, ब्राउज पे क्लिक किया तो एक बॉक्स आ गया। यहाँ पे अलग अलग प्रकार के फाइल और फोल्डर दिए हुए हैं। इनमें से जो भी फाइल आपको ऐड करने हैं उस फाइल को सेलेक्ट कर लें और ओपन पे क्लिक कर दें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे स्लाइड वन को सेलेक्ट किया और फिर ओके के बटन पे क्लिक कर देंगे। आप देख सकते हैं जैसे ही हमने ओके के बटन पे क्लिक किया तो वो बॉक्स चला गया। अब हम स्लाइड शो करेंगे। स्लाइड शो करने के लिए आप सभी को स्लाइड शो विकल्प पे क्लिक करना है, या फिर इसके लिए आप शॉर्टकट कमांड F5 का भी उपयोग कर सकते हैं। अब आप देख सकते हैं जैसे ही हमने फर्स्ट स्लाइड स्लाइड शो किया, यहाँ पे Computer Shiksha लिखा हुआ है, जो टाइटल में लिखा हुआ है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, जिस डॉक्यूमेंट को भी आपने सेलेक्ट किया था वह डॉक्यूमेंट यहाँ से ओपन हो जाएगी, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर से इसे क्लोज कर दें। इस प्रकार से आप इंटरेक्शन विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। इंटरेक्शन विकल्प की मदद से आप स्लाइड शो के दौरान किसी दूसरे डॉक्यूमेंट पे जा सकते हैं।
आप कस्टम एनिमेशन के उपयोग से हर स्लाइड पर अलग अलग कार्यों को करें और उसके बारे में बताएँ कि क्या हुआ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो की मदद से कस्टम एनिमेशन के बारे में सीखते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, कस्टम एनिमेशन से आप अलग अलग प्रकार के इफेक्ट्स लगा सकते हैं। सबसे पहले जहाँ पे आप एनिमेशन लगाना चाहते हैं उस स्लाइड को सिलेक्ट कर लें। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने फर्स्ट स्लाइड को सिलेक्ट किया और टेक्स्ट को सिलेक्ट कर लिया। जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है, स्लाइड शो पे क्लिक किया और कस्टम एनिमेशन पे क्लिक किया। उसके बाद राइट साइड में यहाँ पे ऐड का ऑप्शन है, उस पर क्लिक करें। यहाँ पे आपको अलग अलग प्रकार के एनिमेशन दिखाई देंगे। आपको जिस तरीके के भी एनिमेशन चाहिए आप उसे सेलेक्ट कर लें। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, यहाँ पे अलग अलग प्रकार के एनिमेशन दिए हुए हैं। आप इन्हें सेलेक्ट करें, फिर ओके के बटन पे क्लिक कर दें। जिस एनिमेशन को भी आपने सेलेक्ट किया है वह आपके स्लाइड पे अप्लाई हो जाएगा। फिर से दूसरी स्लाइड को सेलेक्ट करें अगर आप चित्र पे या किसी पिक्चर पे लगाना चाहते हैं तो पिक्चर को सेलेक्ट करें, फिर ऐड पे क्लिक करें। कस्टम एनिमेशन का बॉक्स आ जाएगा। यहाँ पे अलग अलग प्रकार के एनिमेशन दिए हुए हैं। इनमें से किसी भी एक ऑप्शन को आप सेलेक्ट कर लें, फिर ओके के बटन पे क्लिक कर दें। तीसरी स्लाइड को सेलेक्ट करें। जिस भी ऑब्जेक्ट पे आप लगाना चाहते हैं उस ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट कर लें, फिर ऐड पे क्लिक करें। यहाँ पे अलग अलग प्रकार के एनिमेशन दिए हुए हैं, इनमें से किसी एक ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर ओके के बटन पे क्लिक कर दें। फिर से अगली स्लाइड को सेलेक्ट करें, पिक्चर को सेलेक्ट करें, ऐड पे क्लिक करें, किसी भी एनिमेशन को सेलेक्ट करें और ओके के बटन पे क्लिक करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर से अगली स्लाइड को सेलेक्ट करें, ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करें, ऐड पे क्लिक करें, किसी भी प्रकार के एनिमेशन को सेलेक्ट कर लें जिसे आप स्लाइड पे लगाना चाहते हैं, फिर ओके पे क्लिक कर दें। अब इन सारे एनिमेशन को देखने के लिए स्लाइड शो को स्लाइड शो करें। स्लाइड शो के लिए आप सभी F5 press कर सकते हैं। F5 press करें। एरो की की मदद से आप इसे स्क्रॉल करें डाउन, जैसे जैसे आप डाउन एरो की यूज करेंगे, प्रेस करेंगे, जो आपने एनिमेशन लगाए थे वह एनिमेशन आपको दिखाई देगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। स्लाइड शो से बाहर आने के लिए स्केप का बटन दबाएं। इस प्रकार से आप कस्टम एनिमेशन का उपयोग कर सकते हैं।
आइए अब रिहर्स टाइमिंग के बारे में सीखते हैं।
रिहर्स टाइमिंग ऑप्शन के द्वारा आप अपनी स्लाइड में जो भी काम कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि वह एक स्लाइड आपके द्वारा दिए गए टाइम के अनुसार बदल जाए, तो आप रिहर्स टाइमिंग का उपयोग करेंगे। आइए अब ज़्यादा जानकारी के लिए वीडियो को देखें और समझते हैं कि रिहर्स टाइमिंग ऑप्शन का उपयोग कैसे करते हैं।
आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं रिहर्स टाइमिंग का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, रिहर्स टाइमिंग की मदद से आप स्लाइड पर टाइम को सेट कर सकते हैं और उतने टाइम के बाद वो स्लाइड अपने आप बदल जाएगा। इसके लिए आप सभी को स्लाइड शो विकल्प पे पहले क्लिक करना है।
स्लाइड शो विकल्प पे क्लिक करने के बाद आप सभी को रिहर्स टाइमिंग पे क्लिक करना है। हमने फ़र्स्ट स्लाइड को यहाँ पे सेलेक्ट किया, फिर रिहर्स टाइमिंग पे क्लिक कर दिया। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे टाइम अभी शो नहीं हो रहा है, क्योंकि टाइम इसीलिए शो नहीं हो रहा है क्योंकि हमने यहाँ पे अभी कस्टम एनिमेशन लगाया हुआ है। जब तक हम कस्टम एनिमेशन को पहले प्ले नहीं होने देंगे तब तक ये टाइम शो नहीं होगा। हमने फिर से यहाँ पे कस्टम एनिमेशन, हमने फिर से यहाँ पे स्लाइड शो पे क्लिक किया। स्लाइड शो पे क्लिक करने के बाद रिहर्स टाइमिंग को सिलेक्ट किया। जो भी एनिमेशन लगाया पहले एनिमेशन को प्ले होने देंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जब भी एनिमेशन प्ले होगा तो यहाँ पे टाइमिंग शो होने लगेगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर राइट क्लिक करके नेक्स्ट पे क्लिक कर दें, फिर से एनिमेशंस को प्ले होने दें। एनिमेशंस को प्ले होने के बाद फिर नेक्स्ट कर दें। जितने टाइमिंग के बाद भी आप नेक्स्ट करेंगे अगली स्लाइड आ जाएगी। फिर से एनिमेशंस को प्ले होने दें। जब एनिमेशंस प्ले होगा, एनिमेशंस प्ले होने के बाद यहाँ पे टाइमिंग शो करेगा। उस टाइमिंग के बाद आप नेक्स्ट स्लाइड पे क्लिक कर दें। राइट क्लिक करके नेक्स्ट पे क्लिक कर दें। फिर से अगली स्लाइड आ जाएगी। जो भी एनिमेशन लगा है पहले एनिमेशन प्ले होगा। एनिमेशन प्ले होने के बाद टाइम शो करेगा यहाँ पे, और जितने भी टाइम के बाद आप नेक्स्ट स्लाइड पे करना है आप नेक्स्ट स्लाइड पे जा सकते हैं। इसके लिए राइट क्लिक करें और नेक्स्ट पे क्लिक कर दें। फिर से जो भी आप स्लाइड पे एनिमेशन लगाए पहले वो एनिमेशन प्ले होगा। जितने देर बाद ही आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है नेक्स्ट पे क्लिक कर दें। यहाँ पे भी सारे स्लाइड खत्म हो गए हैं, इसीलिए यहाँ पे प्रीवियस का ऑप्शन आया, तो आप सभी यहाँ पे एंड स्लाइड पे क्लिक कर दें। अब टाइमिंग लगाने के बाद फिर से स्लाइड शो पे क्लिक करें और स्लाइड शो करें। जो भी आपने टाइमिंग को सेट किया था उस टाइमिंग के बाद ये ऑटोमेटिक टाइम अपने आप बदल जाएगा, अगली स्लाइड आ जाएगी। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे पहले स्लाइड को सिलेक्ट किया, फिर स्लाइड शो विकल्प को सिलेक्ट किया। आप पहले डाउन एरो की का यूज करें क्योंकि हमने यहाँ पे एनिमेशन लगाया हुआ है। अगर आपने भी एनिमेशन लगाया है तो पहले एनिमेशन को प्ले होने दें। जब एनिमेशन प्ले होगा, एनिमेशन के बाद जो भी आपने टाइमिंग सेट किया था उस टाइमिंग के बाद आपका स्लाइड ऑटोमेटिक बदल जाएगा। फिर से एनिमेशंस को प्ले होने दें। एनिमेशंस को प्ले होने के बाद अपने आप यह चेंज हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इसी प्रकार से फिर से एनिमेशंस को प्ले होने दें। प्ले होने के बाद जो भी आपने टाइमिंग यहाँ पे लगाया था उस टाइमिंग के बाद ये ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है।
फिर से नेक्स्ट स्लाइड पे आए। नेक्स्ट स्लाइड पे जो भी आपने एनिमेशन लगाया वो पहले एनिमेशन को प्ले होने दे और उसके बाद आप देखेंगे ये ऑटोमेटिक अपने नेक्स्ट स्लाइड पे चेंज हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस प्रकार से आप रिहर्स टाइमिंग का उपयोग, इस प्रकार से आप रिहर्स टाइमिंग का उपयोग करना सीख सकते हैं।
अब आप सभी स्टाइल एंड फॉर्मेटिंग की मदद से आप सभी स्लाइड के बैकग्राउंड कलर को रेड करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें।
आइए वीडियो की मदद से स्टाइल एंड फॉर्मेटिंग विकल्प का उपयोग करना सीखें। स्टाइल एंड फॉर्मेटिंग की मदद से हमें हर एक स्लाइड पे इसके बैकग्राउंड कलर को चेंज करना है। इसके लिए आप सभी, हमने यहाँ पे पहले स्लाइड को सिलेक्ट किया क्योंकि हमें इसका बैकग्राउंड कलर को चेंज करना है। फॉर्मेट विकल्प पे क्लिक किया। फॉर्मेट विकल्प पे क्लिक करने के बाद हमने स्टाइल एंड फॉर्मेटिंग ऑप्शन को सेलेक्ट कर लिया। अभी यहाँ पे बैकग्राउंड का ऑप्शन है, हम उसको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद उस पर राइट क्लिक करें। राइट क्लिक करने के बाद आप देखेंगे मॉडिफाई का ऑप्शन है। मॉडिफाई पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एरिया का ऑप्शन दिखाएगा और फिल के अंदर अलग अलग प्रकार के ऑप्शन दिए हुए हैं। अगर आप कलर करना चाहते हैं कलर करने, अगर इस पर कोई अलग पैटर्न करना चाहते हो तो यहाँ पे अलग पैटर्न का भी ऑप्शन दिया हुआ है, अलग अलग स्टाइल दिया हुआ है। क्योंकि हमें यहाँ पे कलर करना है, हमने रेड कलर को सिलेक्ट किया और ओके पे क्लिक कर दिया। जैसे ही हमने ओके पे क्लिक किया तो आप देखेंगे जो हमारी पहली स्लाइड है उसका बैकग्राउंड कलर चेंज हो गया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस प्रकार से आप स्टाइल एंड फॉर्मेटिंग की मदद से किसी भी स्लाइड का बैकग्राउंड कलर चेंज कर सकते हैं। इस प्रकार से आप स्टाइल एंड फॉर्मेटिंग का उपयोग कर सकते हैं।
अब आप सभी हर एक स्लाइड का स्लाइड ट्रांजिशन करके दिखाएँ जिसमें टाइम दिया गया हो। अगर कोई समस्या हो तो आप वीडियो की मदद से सीखें।
आइए वीडियो की मदद से स्लाइड ट्रांजिशन के बारे में सीखते हैं। स्लाइड ट्रांजिशन की मदद से आप पूरे स्लाइड पे कोई किसी भी प्रकार के इफेक्ट लगा सकते हैं और उसके साथ में आप साउंड इफेक्ट का भी उपयोग कर सकते हैं। इसके लिए आप सभी को स्लाइड शो पे क्लिक करना है, उसके बाद स्लाइड ट्रांजिशन ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे आप राइट साइड में देख सकते हैं अलग अलग स्लाइड इफेक्ट दिए हुए हैं। आप इनमें से किसी भी इफेक्ट का यूज कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हर इफेक्ट के साथ आपको यहाँ पे साउंड का भी इफेक्ट दिया जा रहा है। आप यहाँ से हर एक स्लाइड के ऊपर साउंड इफेक्ट भी लगा सकते हैं। हमने यहाँ पे एडवांस स्लाइड में ऑन माउस क्लिक या फिर ऑटोमेटिक आफ्टर फाइव सेकेंड यहाँ पे सेलेक्ट किया।
आप यहाँ से टाइमिंग चेंज कर सकते हैं कि ऑटोमेटिक कितने देर के बाद ये साउंड प्ले हो या साउंड चेंज हो। यहाँ पे अप्लाई टू ऑल स्लाइड का ऑप्शन है। अगर अप्लाई टू ऑल स्लाइड पे क्लिक करेंगे, जो भी आपने इफेक्ट को सिलेक्ट किया है और जो भी अपने साउंड को सिलेक्ट किया है वो हर एक स्लाइड पे अप्लाई हो जाएगा। और जो भी आपने यहाँ पे टाइम को सेट किया है उस टाइमिंग के बाद वो चेंज होता जाएगा और उसके साथ में जो साउंड है वो साउंड भी चेंज होता जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब हमने F5 press करके स्लाइड शो किया। स्लाइड शो करने के बाद आप देखते हैं जो भी हमने टाइमिंग को सेट किया था उस टाइमिंग के बाद ये ऑटोमेटिक चेंज हो रहा है और इसके साथ में साउंड भी प्ले हो रहा है। क्योंकि ये रिकॉर्डेड वीडियो है, इसके अंदर आपको साउंड सुनाई नहीं दे रहा होगा। आप सभी खुद करके देखें, आप सभी को जो भी आप स्लाइड, जो भी आप साउंड को सेलेक्ट करेंगे वो साउंड आपको सुनाई देगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑटोमेटिक स्लाइड चेंज हो रहा है और साथ में यहाँ पे साउंड भी प्ले हो रहा है। ये आप प्रैक्टिकली करके देखें तो आप इसका उपयोग कर सकते हैं। आप स्लाइड इफेक्ट और साउंड इफेक्ट दोनों के बारे में आप दोनों का उपयोग कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं टाइमिंग के बाद स्लाइड इफेक्ट भी चेंज हो रहा है, साथ में साउंड भी चेंज होता जा रहा है। फिर स्केप के बटन दबा के बाहर आ जाएं। तो इस प्रकार से आप स्लाइड ट्रांजिशन का उपयोग कर सकते हैं।
अब आप सभी स्लाइड को स्लाइड शो में दिखाएं, लेकिन याद रहे यह स्लाइड में टेक्स्ट, पिक्चर, स्लाइड पर टाइम सेट होना चाहिए जिससे यह पूरा प्रेजेंटेशन स्वयं चले। आप चाहें तो रिहर्स टाइमिंग का भी उपयोग कर सकते हैं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं जो भी आपने कस्टम एनिमेशन लगाया है उसके ऊपर टाइमिंग को कैसे सेट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे कस्टम एनिमेशन को लगाएंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने पहले स्लाइड में जो भी टाइटल लिखा था उसके टाइटल को सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद हमने उसके ऊपर एनिमेशन लगा दिया। उसके बाद आप पैरा उसके बाद आप पैराग्राफ देखेंगे, इसके ऊपर पहले से एनिमेशन लगा हुआ था। आप लोगों ने भी पहले से ही कस्टम एनिमेशन को लगाए होंगे, तो वो आपको राइट साइड में दिखाई देगा। इसी प्रकार से हमने अगले स्लाइड को सेलेक्ट किया, जो भी इसका टाइटल है उसके टाइटल को सेलेक्ट किया और इसके ऊपर हमने कस्टम एनिमेशन को लगाया।
अभी आप नीचे देखेंगे जो शेप बना हुआ है, उसकी शेप के ऊपर पहले से ही यहाँ पे बना हुआ है, एनिमेशन लगा हुआ है, उसको हमने पहले वाले को डिलीट कर दिया। आप यहाँ से रिमूव कर सकते हैं या फिर आप डिलीट भी कर सकते हैं। फिर से अगले स्लाइड को सिलेक्ट करें, जो भी टाइटल है उसके टाइटल को आप सेलेक्ट कर लें, उसके ऊपर एनिमेशन लगा लें, जो भी आपको एनिमेशन पसंद है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो शेप है, शेप के ऊपर पहले से ही एनिमेशन लगा हुआ है, तो हमने एक एनिमेशन को यहाँ से डिलीट कर दिया। इसी प्रकार से हमने अगले स्लाइड को सिलेक्ट किया, यहाँ पे पिक्चर है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पहले से हमने एनिमेशन को लगाया हुआ है। ऐड पे क्लिक किया, इसके ऊपर हमने एनिमेशन को लगाया। यहाँ पर राइट साइड में देख सकते हैं जो भी एनिमेशन लगाया है वो यहाँ पे लिखा हुआ आ गया है। फिर से अगले स्लाइड को सेलेक्ट करें, यहाँ पे टाइटल में जो टेक्स्ट है इसके ऊपर अगर आप एनिमेशन लगाना चाहते हैं इसको सेलेक्ट कर लें। कोई भी एनिमेशन आप लगा सकते हैं, यहाँ पे एनिमेशन को सेलेक्ट करें, उसे लगा लें। इसी प्रकार से शेप को भी सेलेक्ट करें और सेलेक्ट करने के बाद उस पर एनिमेशन लगा लें। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने इसको सेलेक्ट किया और इसके ऊपर एनिमेशन लगा दिया। अब हमें इसके ऊपर टाइम को सेट करना है। टाइम को सेट करने के लिए सबसे पहले स्लाइड को सेलेक्ट कर लें, जहाँ पे आपका जो भी आपने एनिमेशन लगाया था आप यहाँ पे राइट साइड में देख सकते हैं। हमने जिस जिसके ऊपर एनिमेशन लगाया था वो यहाँ पे शो कर रहा है। अगर आप इसके ऑर्डर को चेंज करना चाहते हैं, जैसे यहाँ पर आप वीडियो में देख सकते हैं Computer Shiksha जो टाइटल है वो यहाँ पे नीचे है। अगर इसको ऊपर के शिफ्ट करना है तो यहाँ से हम इसका ऑर्डर चेंज कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। ऑर्डर चेंज करने के बाद यहाँ पर आप राइट साइड में एक छोटा सा बटन देख सकते हैं, इस पर आपको क्लिक करना है। फिर आपको टाइमिंग का ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। जितने समय का भी आपको डिले टाइमिंग चाहिए वो आप यहाँ पे टाइमिंग को सेट कर सकते हैं। स्टार्ट में आपको आफ्टर प्रीवियस विकल्प को सिलेक्ट करना है, फिर ओके पे क्लिक कर देंगे। अगर आप स्टार्ट आफ्टर प्रीवियस विकल्प को सिलेक्ट नहीं करेंगे तो ये ऑटोमेटिक प्ले नहीं होगा। इसी प्रकार से आपको पैराग्राफ के ऊपर लगाना है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो आपने इफेक्ट लगाया, जो एनिमेशन लगाया वो यहाँ पे शो रहा है, उसको सेलेक्ट कर लें। फिर इस बटन पे क्लिक करें, टाइमिंग पे क्लिक करें, आफ्टर प्रीवियस विकल्प को सेलेक्ट करें, जो भी टाइमिंग आपको सेट करना है उस टाइमिंग को सेट करें, फिर ओके पे क्लिक कर दें। इसी प्रकार से आप अगली स्लाइड को सेलेक्ट करें। यहाँ पे देख सकते हो जो टाइटल लिखा हुआ है वो नीचे है, इसको शिफ्ट करने के लिए।
जहाँ पे चेंज ऑर्डर है, वहाँ से हम इसका ऑर्डर को चेंज करेंगे। शेप नीचे तो इसको हम सेकंड नंबर पे ले आएँगे। जो टाइटल वो ऊपर है, इसको सेलेक्ट किया, जो हमने इसके ऊपर एनिमेशन लगाया है, फिर इस बटन पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद जो टाइमिंग का ऑप्शन है उसको उसको सेलेक्ट किया। फिर जितना भी आपको टाइमिंग सेट करना वो हमने यहाँ पे टाइमिंग सेट किया। फिर हमने यहाँ पे स्टार्ट में जाके आफ्टर प्रीवियस विकल्प को सेलेक्ट किया, फिर ओके पे क्लिक कर दिया। इसी प्रकार से हमने शेप विकल्प को सेलेक्ट किया, फिर उस बटन पे हमने क्लिक किया, इसके ऊपर भी हमें टाइमिंग को लगाना है। आफ्टर प्रीवियस को सेलेक्ट किया, यहाँ पे डिले का ऑप्शन है, यहाँ पर हमने टाइमिंग को सेट किया, फिर ओके पे क्लिक, फिर ओके पे क्लिक कर दिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर से अगली स्लाइड को सिलेक्ट किया, यहाँ पर आप देख सकते हैं आ स्माइली फेस जो टाइटल वो नीचे, इसके हमने ऑर्डर को चेंज किया यहाँ से, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। फिर इसके ऊपर हमें टाइमिंग को सेट करना है। टाइमिंग को सेट करने के लिए इस बटन पे क्लिक किया, फिर यहाँ पे टाइमिंग को ऑप्शन को सेलेक्ट किया। जहाँ पे स्टार्ट है वहाँ पे आपको आफ्टर प्रीवियस करना है। आपको हर एक ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट के बाद आफ्टर प्रीवियस विकल्प को सिलेक्ट करना है। फिर जो भी टाइमिंग है उस टाइमिंग को आप सेलेक्ट करें, ओके पे क्लिक कर दें। अगर आप आफ्टर प्रीवियस विकल्प को सिलेक्ट नहीं करेंगे तो ये ऑटोमेटिक प्ले नहीं होगा। फिर से जो शेप है शेप को सिलेक्ट कर लें, जो आप राइट साइड में देख सकते हैं। फिर छोटे से बटन पे क्लिक करें, इस तरीके आपके पास एक बॉक्स आ जाएगा। फिर आफ्टर प्रीवियस विकल्प को सेलेक्ट करें, जो भी टाइमिंग है उस टाइमिंग को सेट करें, फिर ओके पे क्लिक कर दें। इसी प्रकार से अगले स्लाइड को आप सेलेक्ट करें। यहाँ पर आप देख सकते हैं राइट साइड में जो बॉक्स है उसके अंदर आपको तीन तीन बार bit map one bit map one दिखाई दे रहा होगा। ये जो भी आपने कस्टम एनिमेशन लगाए थे ये एनिमेशन है। इसका मतलब ये कि आपने तीन बार एनिमेशन लगाया है। अगर इसको आप रिमूव करना चाहते हैं इसको सिलेक्ट कर लें, फिर रिमूव पे क्लिक कर दें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब हमें इसके ऊपर टाइमिंग को लगाना है तो इसको सिलेक्ट करें, फिर इस बटन पे क्लिक कर दें। यहाँ पे टाइमिंग ऑप्शन को सिलेक्ट करें, जो भी आपको टाइमिंग सेट करना है उस टाइमिंग को सेट करें। यहाँ पे स्टार्ट का ऑप्शन है, यहाँ पे हमें आफ्टर प्रीवियस ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, फिर ओके पे क्लिक कर देना है। फिर जो आपकी आखिरी स्लाइड है उस आखिरी स्लाइड को भी सिलेक्ट कर लें। यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे ऊपर टाइटल में क्यूब लिखा है, लेकिन क्यूब आप देख सकते हैं यहाँ पे थर्ड नंबर पे इसके ऑर्डर को आप चेंज कर लें। यहाँ चेंज ऑर्डर का ऑप्शन है, दो बटन है यहाँ पे अप एंड डाउन, इससे आप इसके ऑर्डर को चेंज कर सकते हैं। जो आपने एक्स्ट्रा एनिमेशन लगाया आप उस एनिमेशन को यहाँ से, जो आपने एक्स्ट्रा एनिमेशन लगाया आप उस एनिमेशन को यहाँ से हटा भी सकते हैं, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने इसको यहाँ से रिमूव किया।
रिमूव करने के बाद जो हमने टाइटल लिखा था क्यूब, उसको सेलेक्ट किया, उसके ऊपर हमने टाइमिंग को सेट कर दिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर यहाँ आफ्टर प्रीवियस विकल्प को सेलेक्ट किया, जो डिले का ऑप्शन है हमने यहाँ पे टाइमिंग को सेट किया, फिर ओके पे क्लिक कर दिया। फिर हमें सेव पे टाइमिंग को सेट करना है, सेव को सेलेक्ट किया, हमने यहाँ पे टाइमिंग को सेट किया, फिर आफ्टर प्रीवियस पे क्लिक किया, फिर ओके पे क्लिक कर दिया। तो इस प्रकार से हमने इसके ऊपर टाइमिंग को सेट कर लिया है। अब इसको ऑटोमेटिक प्ले करने के लिए आप सभी को स्लाइड शो करना होगा। अगर आप इसके ऊपर स्लाइड ट्रांजिशन लगाना चाहते हैं तो आप स्लाइड ट्रांजिशन भी लगा सकते हैं, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। जो आपके लेफ्ट साइड में ये जो डॉट से दिखाई दे रहा है, इसका मतलब हमने यहाँ पे स्लाइड ट्रांजिशन लगाया हुआ है। अगर आप इसे चेक करना चाहते हैं तो आप यहाँ से चेक भी कर सकते हैं, इसके ऊपर स्लाइड ट्रांजिशन लगा है या नहीं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने स्लाइड ट्रांजिशन पहले से लगाया हुआ था और इसके ऊपर जो टाइमिंग है, हमने इसके ऊपर टाइमिंग भी पहले से सेट कर रखा है वन सेकेंड का। अगर आपको करना है तो आप भी यहाँ से स्लाइड ट्रांजिशन हर एक स्लाइड को यहाँ से स्लाइड ट्रांजिशन लगा सकते हैं। अब हमें इन एनिमेशन को देखने के लिए जो हमने टाइमिंग को सेट किया है इसके लिए स्लाइड शो करेंगे। स्लाइड शो करने के लिए आप F5 press कर दें या स्लाइड विकल्प को सिलेक्ट करें, वहाँ पे स्लाइड शो विकल्प को सिलेक्ट कर लें। जब आप इसे सिलेक्ट करेंगे तो आप देखेंगे जो भी आपने एनिमेशन लगाया था वो एनिमेशन अपने आप यहाँ पे प्ले होगा। जितना आपने टाइमिंग सेट किया था उस टाइमिंग के बाद ऑटोमेटिक एक के बाद एक स्लाइड शो आता जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये अपने आप प्ले हो, हो रहा है। जितने समय का आपने डिले टाइमिंग सेट किया था उतने समय के बाद ये अपने आप एक स्लाइड जो भी एनिमेशन है वो अपने आप प्ले हो रहा है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस प्रकार से आप स्लाइड के ऊपर एनिमेशन के ऊपर टाइमिंग को सेट कर सकते हैं, जिससे आपका स्लाइड ऑटोमेटिक प्ले होने लग जाएगा। क्योंकि आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है, अब आप सभी अपने कंप्यूटर को शट डाउन करें। आज आप सभी ने पिछले क्लास का अभ्यास किया, जैसे कि interaction, media player, custom animation, rehearse timing, option और कस्टमाइज ऑप्शंस के बारे में भी सीखा और उसका रिवीजन किया।